part 2, so, अब आपने क्या करना है अब हम ले रहे है, fiber texture paste from crafter logger आपको इसको निकार लेना है, then आपने army green chalkpint लेना है and आपने, ये burst of line chalkpint लेना है रत्यादी करके रखा था, but that's okay मैं तोड़े सा और ले रहे हूँ ये तोड़े थिक होता है, you can see अब इसके अंदर आपने थोड़े से ड्रॉप्स पानी के डालने है तब ऐसी हाथ से और उसकी बस पैटूला से इसको यू कें सी यह कितना ठेक होता है आपने जस्ट इसको मैश करना है जैसे हम करते हैं न कुछ चेज़े बनाते है और हम कर रहे हैं जैसे आपको एफेक्ट के लिए इसको अच्छे से इसकी पेस्ट बना लेनी है इसमें तो जैसे मैंने कलर मिक्स करके रखा था ये वाला हमने मौस इफेक्ट का कलर दिया था मुझे थोड़ा सा और इसको अच्छे इफेक्ट देना है तो मैं ये army green color ले रही हूँ जैसा आपको effect चाहिए आप उतना color डालो पहले मैंने लिया था burst of lime then army green तो वही same process से इसको आपने अच्छे से mash करना है हम moss effect क्यों दे रहे हैं कि जो भी हमारे जैसे आपने इसको planter को बहार रखना है, plants डालके रखना है कुछ भी रखना है तो आप कर सकते हो like this, see इसको अच्छे से mash करके आपने इसमें fiber texture paste लेना है क्योंकि उसमें fiber और fiber जैसे effect है और या तो आप grainy texture paste भी ले सकते हैं बोथ हार okay but I will take this fiber texture paste वो अच्छा effect देती है इसमें, इसको अच्छे से mix कर देना है like this अगर आपको लग रहे कि मुझे थोड़ा सा और dark color चाहिए तो आप थोड़ा और color ले लो army green या तो अब olive color भी ले सकते हो जिस पे हमने ये वाला एक effect किया था न ग्रे वाला white texture paste में थोड़ा सा gray color mix किया था इसी तरह वो white texture paste थी ये हमारी fiber texture paste है अब ले लिया mix करने के बाद आपने अच्छे से इसको कर देना है जैसे बारिश हो जाती है हरा हरा area हो जाता है greenery हो जाती है like that only you have to apply on random areas not too much इसमें मैं आपको बताती हूं is in this I have taken too much of moss effect बहुत जाता मैंने moss दे दिये but now in this area this one I will do a little bit you have to do little bit not too much just like that only with the spatula only you can do on some of the areas not too much उसमें मैंने gray part चुपाई दिया था जो हमने ये वाला cement effect दिया था था ना वो देना भी बहुत जुरूरी है so that's why I want to change the design and the idea also do on some of the random areas अगर आप image की उपर करना चाते हो that's okay अगर आप नहीं करना चाते है तो भी ठीक है ऐसा कोई hard and fast rule नहीं है that's it मुझे बस इतना ही इसको moss effect देना है so that की ये थोड़ा सा natural लगे वो जो पहले वाला था it was I am saying it was looking good but this is awesome so I want to give आपने gray part छोड़ना है like this so let it dry then we'll come back again but it is झाल